नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Bihar में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है। ऐसे में कनकनी बढ़ती जा रही है, लोगों को काफी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ रहा है। ऐसे में मौसम विभाग ने एक बार फिर से अलर्ट जारी कर दिया है। क्या कुछ अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है, किन किन जिलों में क्या रहेगा मौसम का मिजाज और किस तरह से इस ठंड के मौसम में मौसम विभाग की तरफ से चेतावनी जारी की गई है, इसकी सारी जानकारी आपको देते हैं। क्योंकि Bihar में लगातार मौसम में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। अगर हम धूप की बात करें तो पिछले कई दिनों से धूप नहीं खिली है और यही वजह है कि ठंड और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है। ऐसे में आगे के दिनों में ये कनकनी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी और भी ज्यादा शीतलहर Bihar में देखने को मिलेगा और यही वजह है कि डेली अपडेट मौसम विभाग की तरफ से जारी किया जाता है। ऐसे में क्या कुछ कहना है मौसम विभाग का, किन किन जिलों के लिए ये अलर्ट सामने आया है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि Bihar में अब पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह बना हुआ है जो सतह से 1.5 किलोमीटर ऊपर विस्तारित है। इसके प्रभाव से ठंड में आंशिक वृद्धि हो रही है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले 2 से 4 दिनों में न्यूनतम तापमान में कोई खास परिवर्तन नहीं होगा, जबकि अधिकतम तापमान में 3 से 4 डिग्री पारे की गिरावट दर्ज की जाएगी। इसके चलते दिन के वक्त भी ठंड का एहसास होगा। हालांकि रविवार और सोमवार के दरमियान रात में patna में न्यूनतम तापमान 10 से 11 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा, लेकिन मौसम विभाग ने patna के मौसम को देखते हुए ये कहा है कि शनिवार को राजधानी का अधिकतम तापमान 3 डिग्री की गिरावट के साथ 19 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान 13 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसके साथ ही प्रदेश में पछुआ हवा की गति 3 से 4 किलोमीटर के आसपास बनी हुई है। इसी प्रकार की स्थिति अगले 3 से 4 दिनों तक बने रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश के कुछ हिस्सों पर हल्के से मध्यम स्तर के कोहरे छाए रहेंगे और साथ ही पछुआ हवा की गति में थोड़ी वृद्धि होगी, जिसके फलस्वरूप कनकनी के साथ ठंड का प्रभाव बना हुआ है। बता दें कि मौसम विभाग का कहना है कि पिछले 24 घंटों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई खास परिवर्तन नहीं देखा गया, लेकिन इसके बावजूद जो कनकनी है वो अब बढ़ती जा रही है और यही वजह है कि मौसम विभाग ने यह अलर्ट जारी किया है, जिसमें 2 से 4 दिनों तक ये जो हवा है वो बहेगी, जिससे लोगों को ठंड और भी ज्यादा महसूस होगा। अगर हम दिन की बात करें तो दिन में कोहरा और धुंध के साथ ही साथ जो पछुआ हवा है वो भी बहती है, जिससे शीतलहर और भी ज्यादा Bihar में बढ़ता ही जा रहा है। लोगों को गर्म कपड़े पहनने के बाद भी ठंड लग रही लग रही है और यही वजह है कि मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करते हुए लोगों को सचेत रहने के लिए कहा है। तो लगातार Bihar में जो कनकनी है वो बढ़ती ही जा रही है और यही वजह है कि मौसम विभाग ने एक बार फिर से कोल्ड डे अलर्ट Bihar में जारी कर दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।